Hello Real Students, कैसे हैं आप लोग? I hope that you all have been taking care about studies because examinations are coming closer and closer आज इस बहुत ही छोटे से वीडियो में last year 2020 के सभी सेट्स के UP board examination की जो matching है important उसको मैंने एक साथ board पे लिख दिया है आप लोगों की सहुलियत के लिए, help के लिए प्लीज मैं बहुत जल्दी मैं इने बताता हूँ आप लास्त तक पूरे वीडियो ज़रूर देखें अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करें और शेयर करें सबसे पहला word है revive revive का अर्थ है पुनण जीवित होना इसकी matching होगी come back to life जीवन में पुना वापस आना दूसरा है crooks इसका अर्थ है बेइमान या dishonest people तीसरा है symbol symbol माने प्रतीक या token चौथा word है whispered मतलब धीरे से कहना या फुस फुसा के कहना इसका मतलब हो गया said slowly ये इसकी matching है दूसरा है familiar familiar माने परचित या known दूसरा है entire का मतलब पूरा, सारा, संपून, total अगला word है vast जिसका मतलब होता है huge या विशाल फिर अगला word है homage इसका अर्थ है other tribute फिर है predicted जिसका matching है foretold जिसका मतलब होगा भविश्वानी करना अगला word है fame fame का matching है reputation या प्रसिद्धी अब हम दूसरी तरफ के पार्ट में आते हैं जो मैंने लिखा है sacred, sacred का अर्थ है holy या पवित्र appreciate, प्रिशंसा करना या admire इसका matching है pause, रुखना, कहते कहते किसी चीज़ पर stop करना stop for a short या for a while भी आ सकता है तो ये matching होगी अगला word है precious जिसकी matching है valuable या कीमती या मूल लिवान उसका अगला word है drap, drap की matching है cover, ढखा हुआ bulging, socrates का part है उभरा हुआ, बाहर निकला हुआ, coming out और उसका अगला word है will माने, इच्छा, desire उसका अगला word है mystery, mystery का matching है secret है, रहस last but not least haggling, haggling का मतलब है bargaining करना या मोल भौ करना so प्यारे चात्रों, इस बहुत ही छोटे वीडियो में आप पूरा जरूर देखिएगा ये पिछले साल के सभी sets की matching है, ऐसे ही वीडियो बहुत जल्दी आपको मिलेंगे, आज इसकी मागई है please त्यारीं करिएगा, और इसे